अगर बाइन एक नई वीडियो में भाई कल बहुत सारे question आपके आए और बहुत सारे DM मेरे पास आए कि हमारा Binance App खुलने रा Binance App बैन हो गया देखो ऐसा possible नहीं है अगर Binance App बैन होगा तो ऐसा तो नहीं हो चकता कि 10 लगों का खुलेगा और 5 लगों का नहीं खुलेगा जब बैन होगा तो एक complete बैन होगा है ना ये बात आप समझा करो अगर आपके पास कोई सा भी एप है अगर आपको लगता है कि बैन होने की possibility है तो भाईया आप अपने fund transfer कर लो ठीक है लेकिन डरो मत डरने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि crypto के अंदर एक खास बात है कि crypto को किसी भी exchange की ज़रुत नहीं है ठीक है अगर आपके पास कोई भी crypto hold है तो multiple option है आपके पास आप उसे cold wallet में hold कर लो जो normal wallet होते हैं उसमें hold कर लो किसी भी exchange का साहरा लेने की आपको ज़रुत नहीं है और नहीं बैन हुआ था उसी time पर मैंने Binance app खोल के दिखा था कोई बैन नहीं था बस वो server down थे या कोई technical issue था ठीक समझेगे अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं अच्छा एक और चीच अगर कल को कोई ऐसी situation आभी जाती है जहां पर की Binance app बैन होता है तो भाईया ये crypto है ये technology है इसमें एक दरवाजे बंद होता है तो इसमें चार दरवाजे नए खुलते हैं है ना तो इसमें के साथ हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में make sure कि आप वीडियो को लाइक करेंगे चैनल के साथ नहीं जुड़े जुड़ेंगे और मेरा नाम शुरान थे हम crypto की बाते करते हैं यापर अब बात करने वाले हैं Bitcoin की तो Bitcoin का चार्ट आपको देख पा रहा होगा ठीक है तो currently हापर आप देख लो 41,200 के गरी Bitcoin trade कर रहा है देखो सबसे important बात यह है Bitcoin में अलड़ी में आपको बता के रखा हुआ है कि भाईया जो Bitcoin है वो अलड़ी बहुत over bought zone में यानि कि कहीं न कहीं हमें एक नीचे की साइड momentum Bitcoin में देखने के लिए मिल सकती है जो मुझे लगता है ठीक है लेकिन हम इस momentum को trade बिल्कुल भी नहीं करेंगे हमारे दो level है उन level का हम इंतिजा करेंगे भाई पहला जो level है वो हमारा है 38,000 यानि कि अगर price अपना 40,000 level के तोड़ता है तो 38 के करीब बहुत इसली आ सकता है क्यों क्योंकि 40,000 को जो level है वो बहुत psychological level है psychological यानि कि काफी लोगों ने orders लगा के रखे होंगे 40,000 के करीब तो भाई अगर ये level टूटेगा तो एक selling pressure आपको market पे बनता हो दिखिए 38 का हमारा एक next level है अगर आप trade करना चाहते हो Bitcoin को तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ देखे फिलाल 47,200 के करीब है एक buyers को 37,500 से लेके 38,000 तक ये 38,000 तक आने दो ठीक है जैसे ही आता है यहाँ पर कोई आपको एक hammer जैसी candle दिखती है तो भाई हम यहाँ से सीधा long करेंगे scalping करके 15-20 minute में अपने पैसे कमा लेंगे ठीक अगर आपको मैं एक ऐसा area बताऊं जहाँ पर कि आपको Bitcoin acclimate करना चाहिए तो भाई वो बैठता है अब 28,000 का level अभी 41,000 है 28,000 level मुझे पता है कि नीचे है लेकिन यह एक ऐसा level है कि यहाँ तक भी Bitcoin शायद in future अगर आ जाये तो भवरा नमर यहाँ पर आपको acclimate करना चाहिए क्यों क्योंकि हमने हमेशा देखा है कि हालविंग के पहले है ना जब भी हालविंग होती है उससे पहले हमें एक crash देखने के मिलता है जो कि अच्छा कासा crash होता है अगर 28,000 तक वो crash आया है इस बार तो भाई यह सीधा जो crash है वो हमारा होगा यहाँ पर 28 या 29% का जो कि एक अच्छा कासा crash है तो इस दर्मियान सारे लोग जो है और bitcoin का जो price prediction आपको बता के रखो है कि 2024, 25, 26 यह जो हमारे halving वाले time है halving के बाद जो bulan का time है इसमें bitcoin easily 1 lakh dollar भी touch कर सकता है है ना और बात रही वो लोग जो कि नहीं मानते इस बात को तो भाई आप यह देख लो कि bitcoin के ETF भी आ चुके है USFC इतनी बड़ी country अगर ETF लेके आ रही है bitcoin के तो कुछ ना कुछ तो अलग बात होगी ठीक समझ गए अच्छा अब कुछ और important बात करनी है यह सब कुछ मैं आपको दिखा दिया आज बात करनी है हमें tax के बारे में क्रिप्टो टेक्स जो है वो बहुत ज़्यादा है इंडिया के अंदर 30% और 1% TDS तो बाचीत यह चली है कि क्रिप्टो टेक्स को community जो है वो demand कर दिया है कि 30% से 15-17% तर लाना चाहिए और TDS को 1% से 0.1% पर लाना चाहिए ठीक है अब अगले महिने फेब के अंदर हमारा बजट आने वाला है इंडिया में अब important बात यह हो कि क्या बजट में कहीं क्रिप्टो के बारे में बात की जा सकती है क्यों क्योंकि hashtag reduce crypto tax भाई बहुत दिन से trending पर है सरकारी भी देग रही है कि क्रिप्टो वाले शांत नहीं है क्रिप्टो वाले अपनी जो वाजब उठा रहे है तो शायद इस budget के अंदर देखो मैं शायद कहा रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं confirm कि होगी बात नहीं होगी लेकिन अगर बात हो गई crypto tax कम करने की तो भाई यह हमारी हो जाएगी क्रिप्टो में क्योंकि tax अगर कम हो गया तो भाई अब वो तो बल्ले बल्ले है लेकिन अभी यह confirm नहीं है कि budget में बातचीत होगी यह नहीं होगी होती है तो भाई बहुत अच्छी बात होने वाली है guys उमीद कराऊं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई तो please like कर देना चेहर के साथ नहीं चुड़े जुड़े ना be safe crypto जिंदा बात